नमस्कार जहीन मैं हूँ रॉनक और आप देखना शुरू कर चुके हैं साल में हमारा 36 संजु सैंसन स्पेशल रंतंत्र ये वीडियो हम बड़े दुखी मन से बना रहे हैं ठक गया हूँ मैं संजु भाईया को इग्नोर होता देखकर वाया इतना इग्नोर तो ब्रेड के पैकेट से निकलने वाला पहले ब्रेड का टुकडा भी नहीं होता जितना संजु भाईया इग्नोर हो रहे हैं T20 के साल में वो ODI खिलते हैं, One Day के साल में उनको T20 खिलाने भेज दिया जाता है, और बीच में तो ऐसा टाइम भी आ गया था जहाँ इंडिया की Asian Games में गई टीम का भी हिस्सा वो नहीं थे, मतलब World Cup में उनको नहीं डालो समझ में आता है, World Cup के backup options में उनको नहीं डालो समझ में आता है, लेकिन Asian Games में तो बच्चों को भी भेज दिया था यार, तुम लोगों ने, मतलब BC से आई वाले जब भी Sanju को देखते हैं, तो उनके दिमाग में यहीं चलता है, क्या? सब के इसद करेंगे तो लूटेंगे किसकी? और आप मुझे यकीन हो चला है कि कुछ तो गडबड़ है, वरना ऐसे कैसे हो सकता है कि लगबग हर performance के बाद Sanju Samson को बिना वज़े ड्रॉप कर दिया जाता है, माइंड यू Sanju Samson, अगर वाकरी में ड्रॉप करने लाइक होते, तो वो एक IPL टीम के कफ्तान न होते, इसलिए मैंने सोचा कि आज एक ऐसी वीडियो बनाई जाए, जिस पर मुझे एक व्यू चाहिए, और वो व्यू संजू Samson का होना चाहिए, यानि ये वीडियो हम संजू Samson के लिए बना रहे हैं, और इसमें उनको सला दी जाएगी कि इंडियन टीम में सेलेक्ट होने के लिए उनको क्या करना चाहिए, तो आप लोग इस वीडियो को इतना फैल आईए, कि ये संजू भाई तक कहों जा, ठीक है, सलाह नंबर वाण, सोशल मीडिया, संजू भाई का मैं इंस्टाग्राम देख रहा था, इस आदमी ने एक भी ऐसी रील नहीं बनाई है, जिस पे मोय मोय किया गया हो, नहीं इसने बादल बरसा बिजुरी पर नाचा है, ना इसने Get Ready With Me ट्रेंड में पार्टिसिपेट किया है, ऐसे होगी सेलेक्शन, संजू भाई दिक्कत यह है ना कि आप खाली पिछ पर खेलते हुए दिखते हो, पिछ से जागा टाइम इंस्टाग्राम पर दिखो, परसेप्शन की दुनिया है, हर आदमी सोशल मीडिया पर है, तो आपको सेलेक्ट करने वाले भी वहीं होंगे, रिल देखकर अपने अंगूठे की रेखाएं मिटा रहे होंगे, इसलिए वहीं दिखो, मुझे नहीं लगता की ग्राउंड पर पसीना बाहने से कुछ होने वाला है, फाल्तु में जिम जाकर लोहा उठाकर ठक रहे हो, फिर सेलेक्शन नहीं होती, तब आते हो सोशल मीडिया पर फोटो डाल कर इंडिया का जंडा लगा जेते हो, अरे तकनीक ही गलत है तुमारी, चलो मैं आइडिया देता हूँ, संजु भाई अभी के अभी पहुंचो किसी टैटू आर्टिस्ट के पाथ, अपने बॉडी में एक बड़ी ऐसा टैटू बन वालो जो खेलते डाइम दिखे, और इस पूरे प्रोसेस की रील बना लो, फिर मजा ना आये तो कहना, सलाह नंबर दो, मीडिया में बने रहो, संजु भाई एक बार क्रिकेट केल कर जाते हैं, तो उसके बाद मिस्टर इंडिया हो जाते हैं, मिस्टर इंडिया तो फिर भी लाल चेश्मा लगा कर दिख जाता था, संजु भाई तो तब भी नहीं दिखते, और आपको पता है, जब तक तालाब में एक पत्थर नहीं गिरेगी, तब तक पानी में हल चल नहीं होगी, इसलिए संजु भाई से कहना चाहूँगा कि एक बढ़िया सी PR एजंसी आयर करें, और फिर थोड़ी कांट्रोवर्सी बगेरा करें, एक्जामपल के तौर पर वो पूर वो गुजरात, और अब मुंबई के कप्तान हार्दिक पंडिया से सीख सकते हैं, बंदा वर्ल्ड कप के बीच से गायाब हुआ था, उसके बाद से एक मैच नहीं खेला, लेकिन मजाल है, आपके अखबार में न दिखा हो, पहले हर्दिक भाई को सब इसलिए याद करते थे, कि उनकी इंजड होने की वज़े से मोहमच शमी को टीम में खिलाएगा, फिर उनको गुजरात वालों ने याद किया, और अब रोहित शर्मा के फैंस तो उटके बैठते उनको याद करते हैं, वज़े चाहे जो भी हो, लेकिन पॉटम लाइन ये है कि याद तो कर रहा है न, संजु भाई को भी थोड़ा सार रेलेवेंट होना पड़ेगा, मुझे पता नहीं कि कॉपी विद करन का ये सीजन अभी चल रहा है, नहीं चल रहा, लेकिन अगर चल रहा है, तो एकाँ चक्कल लगा के आप फेमस वर सकते हैं भी या, सला नमबर तीन, थोड़ी दोस्ती बनाएं, संजु की ट्विटर टाइम लाइन देख लो तो इस साल उनने खाली तीन लोगों के साथ फोटो शेयर करी है, एक तो धुनी हैं, जो बेचारे खुद रिटाइर हो चुके हैं, उनके साथ दोस्ती बनाकर क्या भाइदा, दूसरे शेन वाटसन नों जो उस्टिले से हैं, संजु को उस्टिले के टीम से थोड़ी ना खेलना है, वो तो फोटो ही बेकार रही, तीसरी फोटो उनकी शिखर धवन के साथ है, जो बेचारे उनकी तरह खुद टीम से बाहर चल रहे हैं, संजु भाई लगता है, रिष्टे बनाने में यखीन नहीं रखते हैं, लेकिन रखना चाहिए, लड़गों की दोस्ती तो और भी बढ़िया होती है, चहल की गुलदीब के साथ है, हारदी की केल राहूल के साथ है, लेकिन शायदी किसी को पता हो कि संजु सैमसन का बेस्ट फ्रेंड क्रिकेट में कौन है, यह पता चलना चाहिए, ऐसे थोड़ी ना चलता है, मेरे हिसाब से इन सारी सलाहों को संजु सैमसन को कायदे से फॉलो करना चाहिए, जब कोली संचुरी मारते हैं तो सब कोली की संचुरी की बात करते है, यहां संजु भाई ने इतनी बड़ी है संचुरी मारती, उसके बावजूद, डिसकेशन यह हो रहा है, कि संचु भाई गेर अप कर लो और क्रिकेट में तो आप जैसा कर रहे हो वैसा ही करना, टीटी वर्ल्ट कप में विकेट कीपर की पोडिशन अभी पता नहीं कौन भरेगा, मेरे ख्याल जिसका फैसला IPL में होगा, कि रहुल, रिशप्पन, तिशान, किशन, जितेश शर्मा, यह सब कंपटीशन में, अगर आगे निकलना है, तो फिर IPL में कर दो चड़ाई, और पीछे पीछे जो मैंने उपर तीन सलाह दी हैं, वो तो एडिशनल हैं ही, बागी वीडियो अगर संजु भाई तक पहुँच गया, तो वो कमेंट भी पढ़ेंगे, इसलिए आप भी कमेंट ऐसे ही लिखिए, कि संजु भाई पढ़ रहे हैं, कल लोटते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, फेस्बूक पर देख रहे हैं तो पेज को ज़रूर लाइक करिएगा, सी यू टॉमॉरो, तैंक यू फो वाचिंग, जै हिंद, जै भारत!